दोस्तों, मैं Dr Rajeev यादव, आपका अपना शिशु रोग विशेषज्ञ। आज मैं आपको बताऊंगा बच्चों में होने वाले कुछ कॉमन रैशेस, उनके कारण, लक्षण और बचाव के उपाय। तो लीजिए शुरू करते हैं अपना वीडियो। देखिए दोस्तों, इस जो रैशेस होते हैं बच्चों में, उनको हम डिवाइड करते हैं एक तो नियोनेटल पीरियड में होने वाले और एक इन्फेंटाइल पीरियड और चाइल्डहुड पीरियड में। तो, तो नियोनेटल पीरियड, नियोनेटल पीरियड मतलब जैसे आज बच्चा जन्म लिया है तो उसको कौन-कौन से रैशेस हो सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले तो क्या है, दो से सात दिन के अंदर बच्चे को milia होता है। ये वाइट कलर के रैशेस होते हैं, मतलब ये दा छोटे छोटे दाने होते हैं पीले कलर के, आँख के नीचे में यहाँ पे हो सकते हैं, नाक के आसपास हो सकते हैं, और यहाँ पे एंगल ऑफ माउथ के पास यहाँ पे हो सकते हैं, चिन पे हो सकते हैं, बगल में हो सकते हैं। इनसे ज़्यादा वरीड होने की ज़रूरत नहीं है। ये जो दाने होते हैं milia, ये यूजली क्या होता है, बारह से चौदह दिन में अपने आप ठीक हो जाते हैं और इनके लिए कुछ विशेष उपाय करने की भी ज़रूरत नहीं है। जस्ट रीअश्योर करना है पेरेंट्स को कि ये कॉमन रैशेस हैं जो इस पीरियड में जो दाने हैं ये कॉमन होते हैं और इस पीरियड में आ, अपने आप ये धीरे-धीरे इनका साइज़ कम होने लगता है। फिर आता है erythema toxicum. देखिए इसे नाम में ही स्पष्ट है, erythema toxicum. erythema मतलब लाली और टॉक्सिकम मतलब ऐसे रेस रेस डॉट होते हैं ना, टॉक्सिक बोलते हैं ना, टॉक्सिक का मतलब क्या होता है, जो कि मतलब जैसे जहरीला हो, मतलब जहर से भरा हुआ, मतलब उत्तेजित करता हुआ, ठीक है। तो ये रेस डॉट होते हैं, इसलिए इसको बोलते हैं erythema toxicum. ये क्या होते हैं, कभी-कभी आस एक, एक, एक जगह पे खूब सारे हो सकते हैं या फिर कभी-कभी पूरे शरीर में फैले हुए होते हैं। तो erythema toxicum क्या होता है, दो से सात दिन के अंदर होने वाले रैशेस होते हैं जो कि नियोनेटल पीरियड मतलब नवजातशिशु के एक से अट्ठाईस दिन के अंदर होते हैं। और यूजली इनकी शुरुआत होती है पहले दूसरे दिन से और ये सात दिन तक रहते हैं। और इसमें होता क्या है, इसमें क्या होता है, रेस रेस डॉट होते हैं और लाली हो जाती है। कभी-कभी क्या होता है इसमें पस भी जम सकता है और बच्चा इरिटेबल रहता है। इरिटेबल रहता है इन द सेंस कि बच्चा जा-, रोता ज़्यादा है और आँख से आंसू आते रहते हैं उसके, और ठीक से दूध नहीं लेता, मदर का फीड नहीं करेगा, एक पोजीशन में ठीक से नहीं रहेगा, कसमसाता हुआ रहेगा, <clears throat> ऐसे ऐसे करता रहेगा, ठीक है। तो ये हुआ है erythema toxicum. इसके लिए क्या कर सकते हैं आप, एक तो ये है कि बच्चे का जो फीड है, फीड पे ध्यान दें, क्योंकि डिहाइड्रेशन हो सकता है बच्चे को, तो फीड कराते रहें बच्चे को। मान लीजिए छाती से नहीं लेता है तो उसे कटोरी चम्मच से आप दूध पिला सकते हैं। साथ में कुछ इमोलिएंट्स होते हैं, इमोलिएंट्स मतलब जो कि स्किन को सूदिंग इफेक्ट देते हैं, जैसे कि calamine lotion, कैला केयर लोशन या कैलाड्राई लोशन आप लगा सकते हैं बच्चे की स्किन पे। और एक सबसे अच्छा लोशन आता है फिजियोजेल। इसको क्या कीजिए, शेक किए, शेक करके बच्चे के पूरे शरीर पे आप लगा दीजिए, आंखों में मत लगाइए, नाक के इधर अंदर में मत लगाइए, ऊपर में लगा सकते हैं आप, आंखों के अंदर नहीं लगाना है, ऊपर की तरफ लगा सकते हैं और पूरे शरीर पे लगा सकते हैं। दिन में तीन बार लगाएं फिजियोजेल लोशन। इसका डिस्क्रिप्शन और इसका फ़ोटो मैं डाल रहा हूँ यहाँ पे, आप अच्छे से देख लीजिए। This is very good. मेरा भी छोटा बच्चा है और जब भी उसको रैश होता है तो मैं उसे यही लोशन लगाता हूँ, ये काफ़ी इफेक्टिव है। अब आते हैं हम तीसरा जो रैश होता है, मतलब जो लीजन होता है स्किन का न्यूनेटल पीरियड में, उसे बोलते हैं न्यूनेटल एक्ने। कभी कभी ये एक्ने इन्फेंटाइल पीरियड तक भी रहते हैं, एक साल तक भी रहते हैं। इसमें क्या होता है, छोटे छोटे कोमेडोन्स बनने लगते हैं कभी कभी जब ये परसिस्टेंट हो जाएँ तो। और उसमें क्या होता है, जो हमारी एक्ने होता क्या है पहले तो ये समझिए। देखिए, जो हमारी पाइलोसेबेशियस हेयर फॉलिकल्स होती है ना, वो जब पसीने और धूल की वजह से ऑब्स्ट्रक्ट हो जाती हैं तो वहाँ पे वो जो फैट सेल्स होते हैं उनका जमाव होने लगता है, तेली ग्रंथियाँ जो होती हैं उनका जमाव होने लगता है और ये उभारनुमा एक संरचना बन जाती है जिसको बोलते हैं एक्ने। तो इसमें क्या होता है, छोटे छोटे रेज डॉट्स हो जाते हैं और पीले रंग के होते हैं और कभी कभी उनमें पस जमने लगता है और सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन जैसे कि इम्पेटिगो वगैरह होने की संभावना रहती है। तो ऐसी अवस्था में क्या करेंगे, हम टॉपिकल एरिथ्रोमाइसिन क्रीम दे सकते हैं बच्चे को लगाने के लिए और साथ में सूदिंग इफेक्ट के लिए आप कैलाड्राइल, कैलामाइन या लैक्टो लैक्टोकैलामाइन या फिर फिजियोजेल लोशन लगा सकते हैं। और मान लीजिए अगर एक्ने परसिस्टेंट हो गए हैं, लगभग एक साल तक बने हुए हैं, तो आप इसमें टॉपिकल क्रीम लगा सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि टॉपिकल एरिथ्रोमाइसिन वगैरह लगा सकते हैं। एक एजेलिक एसिड क्रीम आती है वो भी लगा सकते हैं। बेंजाइल पेरोक्साइड जेल आता है, बेंजाइल पेरोक्साइड जेल आता है, वो भी लगा सकते हैं। और यूजली ये चीज़ें जो न्यूनेटल एक्ने होता है ये टाइम लेता है, करीब दो से चार हफ्ता तो लेगा ही लेगा। इसलिए ज़्यादा वरीड ना होएं और त्वरित रिजल्ट की अपेक्षा ना करें कि जस्ट गया और फटाक से डॉक्टर ने क्रीम दी और फटाक से ठीक हो गया। इसमें थोड़ा टाइम लगता है। देखिए, जो चीज़ ऑब्स्ट्रक्ट की है ना, उसमें से तेली ग्रंथियों का जो स्राव है उसको रोकना है पड़ता है, उसका सिक्रेशन वगैरह कम करना पड़ता है, उसमें थोड़ा टाइम लगता है। तो थोड़ा धैर्य बनाए रखें, ये चीज़ें दो से चार हफ्ते में ठीक हो जाती हैं। तो आ, इसके आगे आते हैं हम दूसरे टाइप के रैशेस जो कि क्या होते हैं, बीमारी से रिलेटेड होते हैं, जैसे कि measles के रैश और chicken pox के रैश। तो measles में क्या होता है, measles में ना घमौरियों टाइप के दाने होते हैं, मैकुलोपैपुलर रैशेस होते हैं, जिनकी शुरुआत जो होती है ना, मतलब सेंट्रीफ्यूगल होती है। सेंट्रीफ्यूगल मतलब बॉडी के पेरीफेरी से स्टार्ट होता है, मतलब कान के पीछे से उसके रैशेस स्टार्ट होते हैं और अंदर की तरफ आते हैं। जबकि chicken pox में क्या होता है, रैशेस की जो शुरुआत होती है वो पेट के मध्य भाग से होती है, मतलब सेंट्रीपिटल ओरिजिन, तो अंदर से स्टार्ट होगा और बाहर की तरफ जाएगा। measles में जो दाने होते हैं मैकुलोपैपुलर रैशेस होते हैं और उनमें साथ में क्या होता है, कोप्लिक स्पॉट मिलता है बच्चे में, मुंह के अंदर एक वाइट कलर का पैच मिलेगा और कंजक्टिवाइटिस भी होता है बच्चे को, आँख से आंसू आंसू आता है, आँख लाल हो जाती है बच्चे की, बच्चा इरिटेबल रहता है, सर्दी जुकाम भी होते हैं बच्चे को। और chicken pox में सर्दी जुकाम वगैरह के लक्षण कम होते हैं। रैशेस जो होते हैं वो पैपुलोवेसिकुलर होते हैं। पैपुलोवेसिकुलर का मतलब उभारनुमा होते हैं, उनके अंदर पानी या जो सीरस फ्लूइड होता है वो भर जाता है और बीच बीच में वो फूटते भी रहते हैं, वो क्रॉप्स में होते हैं, मतलब सीरीज़ ऑफ स्टेजेस रहते हैं उनमें। जैसे कि आ, कोई रैश छोटी है तो कोई बड़ी है तो कोई अभी अभी डेवलप हो रही है, तो ऐसा करके सीरीज़ में रहते हैं, जैसे वन टू थ्री स्टेज ऐसा रहता है इनका। तो जो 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 बड़ी जो हो जाती हैं, जो वो जा जाके फिर थोड़े दिन बाद फूट जाती हैं। फिर उसके बाद जो रैशेस होती हैं बड़ी होके फूट जाती हैं। फिर उसके बाद उसमें क्या होता है, स्कैब्स बन जाते हैं। ये स्कैब्स क्या थोड़े दिन में पील ऑफ हो जाते हैं और वहाँ पे जो स्किन का कलर होता है वो हाइपोपिगमेंटेड हो जाता है। हाइपोपिगमेंटेड मतलब जो स्किन का कलर है उससे थोड़ा डल कलर का। और इससे भी वरीड होने की ज़रूरत नहीं है। chicken pox में बच्चा इरिटेबल रहता है और डिहाइड्रेटेड रहता है बिकॉज वो बहुत ज़्यादा क्राई कर रहा है, आंसू निकल रहा है उसका, ब्रीथ कर रहा है ज़्यादा बच्चा, ठीक है। इससे भी क्या होता है, रेस्पिरेशन के जब ज़्यादा करता है ना बच्चा, जब ब्रीथ ज़्यादा करता है तो शरीर से पानी उड़ता है शरीर का, तो जितना इसमें डिहाइड्रेशन होता है chicken pox में उतना ही बच्चा इरिटेबल होगा। तो सबसे पहले आप ध्यान रखें बच्चे के हाइड्रेशन का, उसे दूध वगैरह देते रहें, पानी वगैरह देते रहें, लिक्विड्स वगैरह देते रहें और थोड़े से कूल एटमॉस्फेयर में रखें क्योंकि स्किन इरिटेबल है अभी। और कमरे का तापमान करीब अट्ठाईस, छब्बीस से अट्ठाईस डिग्री सेंटीग्रेड रखें ताकि थोड़ी ठंडक मिले। और जो इचिंग हो रही है, जिससे इंटेंस काफ़ी इंटेंसिव पेन हो रहा है बच्चे को, वो कम हो जाए। और कुछ इमोलेंट्स आप इस्तेमाल कर सकते हैं chicken pox के रैश को सबसाइड करने के लिए, सूदिंग इफेक्ट देने के लिए, काउंटर इरिटेंट की तरह आप दे सकते हैं। कैलाकेयर lotion, कैलिड्राइल lotion, फ्यूजल lotion भी लगा सकते हैं।